आज मैं बना रही हूँ Sweetcorn Fried rice. इसको आप लंच में, डिनर में या फिर यहाँ तक कि ब्रेकफास्ट में और बच्चों के ब्रेक टिफ़िन बॉक्स में भी इसको डाल सकते हैं। नमस्कार, Bhumi's Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाएं। तो एक कढ़ाई गर्म करने के लिए रख दी है मैंने और इसमें हम एक से डेढ़ चम्मच घी डालेंगे। घी को अच्छी तरह से गर्म करने देंगे। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ दो कटे हुए हरी मिर्च। अभी हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा एक छोटी चम्मच के करीब जीरा। अभी हम इसमें डालेंगे बारीक टुकड़ों में कटे हुए प्याज। प्याज, हरी मिर्च और जीरा को थोड़ा सा सौटे करेंगे। थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक प्याज को भूनेंगे। देखिए थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अभी हम इसमें डालेंगे कटे हुए paneer. Paneer मैंने ले ली है आधा कप। इसको छोटे छोटे टुकड़े में काट ली है और इसमें हम डालेंगे, क्योंकि Sweetcorn Fried rice है तो sweetcorn इसमें ज़्यादा ही डलेगा, तो इसमें मैंने ली है डेढ़ कप sweetcorn, उबला हुआ sweetcorn है। अभी sweetcorn, paneer और बाकी जितना भी सामग्री है सबको थोड़ा सा भूनेंगे। अभी थोड़ा सा हल्का फ्राई करने के बाद इसमें हम डालेंगे कटे हुए टमाटर। टमाटर को पूरी तरह से गलने का ज़रूरत नहीं है और थोड़ा सा इस तरह से सौटे करने के बाद तो यहाँ पर मैंने डाल दी है नमक आधा चम्मच और एक छोटी चम्मच के करीब हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और थोड़ा सा Garam Masala पाउडर डालेंगे। देखिए एक छोटी चम्मच जितना Garam Masala पाउडर डालेंगे। अभी इन सबको इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए sweetcorn, paneer और जितना भी मसाले हैं सभी को मिक्स कर लेंगे। टमाटर अच्छी तरह से पकने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा सौटे कर लिया तो बस हो गया। तो अभी इसमें आप पके हुए चावल डालें। चावल आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे बासमती हो या फिर रेगुलर राइस हो। मैं इसमें रेगुलर जो सोना मसूरी का राइस होता है वही मैंने इस्तेमाल किया है। तो इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए कितना ज़्यादा चटपटा और टेस्टी लगता है और बहुत इजीली आप इसको घर पर बना सकते हैं। ये फ्राइड राइस सिर्फ पाँच से सात मिनट के अंदर ही बन जाता है। ये कुछ सामग्री है, paneer और कुछ sweetcorn वगैरह, और पके हुए चावल होने से आप तुरंत इसको बनाकर खा सकते हैं। लास्ट में एक चम्मच घी फिर से डालेंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो वीडियो ज़रूर पूरा देखिए, तो इसका मैं टिप्स और ट्रिक मैं ज़रूर बताऊंगी। तो इसके लिए आप पके हुए चावल का ही इस्तेमाल करें और जो अगर आपके पास बचा हुआ चावल है तब भी इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और चावल थोड़ा सा ठंडा रहेगा तो फ्रेश और खिला खिला होगा। इस तरह से आपको दो से तीन बातों का ध्यान रखना होगा, तभी ये फ्राइड राइस खिला खिला बनेगा और टेस्टी बनेगा। तो बनाइए Sweetcorn Fried rice और ख़ुद खाइए, परिवारजनों को खिलाइए और कैसा बना था मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक करके ज़रूर जाइए।